हेलो एस्पिरेंट्स, कैसे हो? तो ऑफिसर बनने का सफर आप लोगों का कैसा चल रहा है? होपफुली सबका बहुत अच्छा चल रहा होगा। और जो हम ये टॉप फाइव सीरीज कर रहे हैं ये आपको अच्छी लग रही होगी, मुझे पता है, क्योंकि व्यूज बढ़ने शुरू हो गए हैं, बच्चे लाइक्स भी कर रहे हो, अब डिमांड भी आ रही है कि सर ये करवाओ। जैसे Problems on Trains है, ये स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस पे वैसे मैं करवा चुका हूँ शायद कोई एक आधा क्वेश्चन, बट बच्चों की डिमांड है कि sir problem on train, trains के ऊपर कुछ अच्छे क्वेश्चन लेके आइए, तो आज वही सेशन है। बट आप अपनी तैयारी को बूस्ट अप कर सकते हैं abhimanu IAS के साथ। कैसे वो बताऊंगा बस चंद लम्हों के बाद आपको। देखो दो तीन चीजें जिसका अब आपको ध्यान रखना है। अब बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना, बिल्कुल भी। अब वो टाइम नहीं है कि आप ये समझो कि भैया जल्दी तैयारी करनी, नहीं, पेशेंसली प्रैक्टिस करके तैयारी करनी है। इसका क्या मतलब है, आप लोगों को पहले सिलेबस कंप्लीट करना है, उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अच्छे से बनाना है, फिर प्रैक्टिस करेंगे बहुत सारी। क्लियर है? उसी इनिशिएटिव के साथ abhimanu IAS एक नया बूस्टअप बैच चलाया है, जिसे हम अर्ली CSAT बैच के नाम से बोला गया, ठीक है। इसको आप जीरो टू हीरो बैच भी बोल सकते हैं, कुछ भी जो आपको अच्छा लगे, because इसमें because बहुत डिटेल में करवाया जा रहा है। स्टूडेंट समझ रहे हैं, बहुत ज्यादा डिटेल में करवाया जा रहा है और बहुत माइन्यूट लेवल पे बच्चों की प्रॉब्लम को समझा जा रहा है। जैसे मैं आपको डिटेल्स बताऊं इस बैच की कुछ, CSAT new batch course detail, hopefully आपको ये दिख रहा होगा। चलिए कोर्स डिटेल क्या है, टाइमिंग क्या है मेरे पास तीन से लेके साढ़े चार, ये चार दिन अभी चल रहा है तो अभी बढ़ भी जाएगा, ठीक है। फोर डेज अभी के टोटल इसमें वन एट्टी प्लस लेक्चर्स हैं, यानी एक सौ अस्सी से ज्यादा लेक्चर्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं इस पर्टिकुलर बैच में। <coughs> सॉरी, नब्बे लेक्चर हैं जो आपको लाइव कोर्स के अंदर मिल रही हैं, ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन दोनों बैच हैं, ठीक है। सो अगर कभी आपका कोई लेक्चर छूट जाए तो बाद में भी उसको देख सकते हैं, ये फैसिलिटी भी प्रोवाइडेड है। फिफ्टी क्वांट के लेक्चर्स होंगे, पच्चीस लॉजिकल के होंगे और पंद्रह आपके पास इसके ब्रिलियंट इंग्लिश के लेक्चर मिलने वाले हैं, जो आपको लाइव मिलेंगे, मतलब ऑफलाइन ऑफलाइन या ऑनलाइन बैच में। उसके बाद प्रीवियस ईयर लेक्चर्स आपको पंद्रह दिए जा रहे हैं जो ऑलरेडी बैच के अंदर प्रीलोडेड है। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन फिफ्टी प्लस है और लाइव मेंटरशिप सेशन थर्टी प्लस है, तो टोटल वन एटी प्लस हो गया। हिडन फीचर्स अगर मैं इस बैच के आपको बताना चाहूँ ना, what are the hidden feature of this batch. सबसे पहली बात, आपको पूरा वीकली शेड्यूल पहले मिलेगा हर वीडियो के साथ, वीडियो का रिसोर्सेज, मतलब जैसे सपोज कीजिए मुझे स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस करना है, तो स्पीड टाइम डिस्टेंस के चैप्टर के साथ आपको एक क्लास पीडीएफ मिलेगी, जो क्वेश्चन ऑलरेडी क्लास में करने हैं मुझे, ठीक है, ऑनलाइन वाले बच्चों के लिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्या मिलेगा, नंबर दो, आपको एक प्रैक्टिस शीट मिलेगी, क्योंकि ये जो तीन से साढ़े चार का टाइम है ना, ये एक्चुअली में फाइव पी एम तक है, क्योंकि आधा घंटे का टाइम क्या बेटा इसमें, आधे घंटे का टाइम है इसमें सिर्फ और सिर्फ आपके लिए आपका डाउट सेशन लगा के चलिए, तो हर क्लास का डाउट सेशन साथ में ही है आपके। और आपका वीकली टेस्ट भी होता है, जो हमने पूरे हफ्ते में किया है उसका एक संडे को वीकली टेस्ट होता है, ठीक है, और उसके सोल्यूशन आपको मंडे को प्रोवाइड कर दिए जाते हैं बैच से पहले। वो लाइव ही डिस्कस होता है क्लास के अंदर ही, कोई डाउट हो तो वहां पे आपका सेशन में होता है। क्लियर? तो ये सब हिडन फीचर्स हैं जो इस बैच के साथ आपको मिल रहे हैं। यहाँ पे शायद आपको दिख नहीं रहा, तो nine five one triple seven one six five one ये वो नंबर है जिस पे व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं और मुझसे डायरेक्टली बात भी कर सकते हैं, ठीक है। तो कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो, किसी तरह की भी परेशानी हो तो इस नंबर पर कॉल कीजिए, आपकी बात डायरेक्टली मुझसे होगी, because I am managing the CSAT in Abhimanyu IAS Academy. Clear? So please इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज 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 मत भूलिए। तो let us begin with question number one today's class. Question number one is, a goods train at a speed of 72 kilometre per hour crosses a 250 meter long platform in 26 second. What is the length of that good train? देखो सबसे पहली बात तो डिस्टेंस ट्रैवल होगा ना टोटल, वो क्या होगा, length of train plus length of platform, length of train plus length of platform होगा, नंबर एक। अब देखो जरा, a good train runs at a speed of, speed of the train कितनी है मेरे पास, आपको क्या सर वो है 72 किलोमीटर पर आवर। देखो डिस्टेंस क्या होता है, speed into of time. Distance कितना है मेरे पास, डिस्टेंस मुझे पता ही नहीं, क्योंकि देखो इस केस में होगा क्या, ये प्लेटफॉर्म है, ये ट्रेन आई, ट्रेन ने इस प्लेटफॉर्म को कवर किया, तो जो टोटल डिस्टेंस है ना बेटा क्या होगा, ये प्लेटफॉर्म है और ये ट्रेन है, ये होगा length of platform plus length of train, ये होगा एक्चुअली में, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, देखो डिस्टेंस है मेरे पास 72, इसको करो जरा मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट, पांच बटे अठारह, और टाइम कितना है मेरे पास, टाइम दिया बेटा 26 सेकंड, ठीक है। तो 18 चौके बहत्तर, ये कितना, पांच चौके बीस, बीस गुना छब्बीस कितना हो गया आपके पास, 520 मीटर। इसका मतलब ये 520 मीटर एक्चुअली में क्या है, ये 520 मीटर जो है ना, ये length of the train plus length of the platform है आपके पास कितना आपका 520 मीटर, ठीक है बेटा। अब ध्यान से सुनो जरा, इसमें क्या दिया है, cross is a 250 metre long platform. इसका मतलब अगर length of platform is 250 plus length of train is equal to कितना, 520, तो लेंथ ऑफ ट्रेन कितना हो गया मेरे पास, 270 metre. Option number D is the right answer of this question. Clear please? So please इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए। और एक और आपके लिए न्यूज, इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी दीजिए जिसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए जी, A train 125 meter long is running at 50 kilometer per hour. In what time it will pass a 175 meter long train running at 40 kilometer per hour in the same direction in which train is going? अब देखो सेम डायरेक्शन, जब डायरेक्शन सेम होती है ना तो मेरे पर रिलेटिव स्पीड की बात आएगी, वो क्या होगा, आप कहोगे, अ, speed of one minus speed of two. अब वन टू क्या है, जिसकी स्पीड ज्यादा हो वन, जिसकी स्पीड वो कम वो टू, बात खत्म। ठीक है जी। देखिए तो लेंथ ऑफ ट्रेन वन कितनी है मेरे पास, ध्यान से देखो जरा, 125 metre. Length of train two कितनी है मेरे पास, 175 metre. Okay, speed of train one कितनी है मेरे पास, 50 kilometre per hour. Speed of train two कितनी है मेरे पास, 40 किलोमीटर पर आवर। ये मेरे को क्वेश्चन में गिवन है कि ये दो दो चीजें मेरे पास गिवन है। क्लियर। तो डिस्टेंस कितना हो गया, length of train one plus length of train two, यानी कितना, 125 प्लस 175, यानी कितना, 300 मीटर हो गया। रिलेटिव स्पीड की बात करो, 50 माइनस ऑफ 40, 10 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, तो भाई distance is equal to relative speed into time. ठीक है, तो डिस्टेंस कितना, 300, रिलेटिव स्पीड कितनी, 10 into five by eighteen into of its time. ठीक है, देखो ये कितना हो गया मेरे पास। अगर मैं ध्यान से इसकी बात सुनूं, ये ऑप्शंस मुझे शायद गलत लग रहे हैं कुछ, 120 ऐसा कुछ आना चाहिए इसमें, मुझे लग रहा है थोड़ा सा कुछ गड़बड़। Let me check the options once again. Okay जी, चलिए देखो जरा ये कितना हुआ, सेम डायरेक्शन था ना, हाँ चलो 50 6, तो 18 गुना 6 कितना हुआ आपके पास, ये कितना हो गया 60 प्लस 48, यानी कितना हो गया ऑप्शन नंबर बी 108। तो आई थिंक एक शायद गलती से डिलीट हो गया होगा, तो 108 second is the right answer of this question. चलिए भाई, two trains running in opposite direction crosses a man standing on platform in 27 seconds and 17 seconds respectively, and they cross each other in 23 seconds. The ratio of their speed is. ये बहुत ब्रिलियंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो देखो मैंने माना डी वन डिस्टेंस क्या है, लेंथ ऑफ ट्रेन 1, ठीक है। डी टू क्या है मेरे पास, लेंथ ऑफ ट्रेन 2, ठीक है। अगर मैं केस 1 की बात करूं, डी वन और इसकी स्पीड मैंने मान ली एस वन, इसकी स्पीड मान ली मैंने एस वन, और दूसरे वाले की स्पीड कितनी होगी बेटा, एस वन और एस टू मैंने स्पीड मान ली इसकी, ठीक है जी। D one is equal to S one और टी वन कितना दिया, 27 सेकंड्स, ठीक है।
केस टू की बात करूं, D two is equal to S two into of twenty three, यहां तक भी कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर मैं केस टू की बात करूं और ये फाइनल केस की बात करूं, ये ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रही है, तो डिस्टेंस कितना होगा definitely D one plus D two और S one plus S two क्या होगा, रिलेटिव स्पीड, बिकॉज ये ऑपोजिट डायरेक्शन में और टाइम कितना है। बस ये चीज समझने वाली थी, अगर इतना सा प्लॉट कर लिया था आपने तो कोई दिक्कत नहीं थी इस क्वेश्चन में बच्चों। देखो D one plus D two कितना है मेरे पास, twenty seven S one plus twenty three S two is equal to twenty three S one plus twenty three S two. तो बेटा ये कितना हो गया, twenty seven S one minus of twenty three S one, sorry ये सेवनटीन आएगा, यहाँ सेवनटीन, सॉरी यहाँ पे सेवनटीन है तो यहाँ पे सेवनटीन आएगा, ट्वेंटी सेवन सेवनटीन, बिकॉज तो यहाँ पे कितना आएगा सेवनटीन, तो ये कितना आ गया twenty three S two minus seventeen S two, तो ये कितना हो गया four S one is equal to six S two, तो S one by S two कितना हो गया आपका थ्री बाय टू। तो answer is option number B, three ratio two is the right answer of this question. So please जब आपको ऐसा कोई क्वेश्चन लगे ना तो उसका बेसिक्स पकड़ो। ये क्वेश्चन वही दिखाता है कि आपने अगर बेसिक्स को अच्छे से समझ लिया ना तो you can succeed in any question. बहुत अच्छे क्वेश्चन आप कर सकते हैं। चलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है जी। Two trains A and B starting from station X and Y towards Y and X respectively. After passing each other, they take 9 hours and 4 hours to reach Y and X respectively. If train A is moving at 50 kilometer per hour, then the speed of train B. देखो ये आपके पास क्या, time taken to reach destination after passing each other. इसका मतलब क्या हुआ कि भाई कितना टाइम लग रहा है। जब आपको क्वेश्चन में ऐसा कुछ दिखे ना तो क्या लगाना आपने, एक फॉर्मूला, पर्टिकुलरली फॉर्मूला इसके लिए, speed of A upon speed of B is equal to under root of time of B upon time of A. Clear? देखो स्पीड ऑफ ए कुछ दी हुई है भाई, ए की दी है पचास, स्पीड ऑफ बी मुझे निकालनी है, ठीक है। अच्छा टी वन है मेरे पास, टी बी है चार और ये कितना है नाइन, तो ये कितना आ गया टू बाय थ्री, पच्चीस। तो स्पीड ऑफ बी कितनी आ गई मेरे पास, पच्चीस गुना तीन Option number D 75 kilometre per hour is the right answer. Clear? So this was very interesting question, क्योंकि यहाँ पे इतनी बड़ी स्टेटमेंट है और निकालना कुछ भी नहीं है मुझे, ऑलमोस्ट ना के बराबर। बट अगर आपको ये चीज नहीं पता कि भैया लगना कहाँ पे है, तो आप ये क्वेश्चन को कर ही नहीं सकते, बिकॉज लंबी कैलकुलेशन जाएगी, अंतिम आंसर फिर भी निकलना। ठीक है जी, चलिए next question. A 270 meter long train running at a speed of 120 kilometer per hour crossing another train running in opposite direction at a speed of 80 kilometer per hour in 9 seconds. What is the length of the other train? अब ये क्वेश्चन आप पॉज करके खुद करिएगा और कमेंट में इसका आंसर लिखना, अपने आपसे ईमानदार से पूछूंगा मैं, ठीक है, बताइएगा। चलो जब तक तो मैं कराता हूँ। A 270 meter long train running at a speed of 120 kilometer per hour, तो स्पीड ऑफ 1 कितनी है? 120 kilometer per hour. Crosses another train opposite direction at a speed of 80 kilometer per hour in 9 second. देखो अब इनकी ऑपोजिट डायरेक्शन है तो डेल्टा एस कितना हो गया मेरे पास, 120 प्लस 80 यानी कितना, 200 किलोमीटर पर आवर। क्या यही हुआ मेरा रिलेटिव स्पीड है मेरे पास? सोच के देखिए। तो मेरे को सबसे पहले डिस्टेंस निकाल लो भैया, डिस्टेंस कितना 200, और जब किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज करोगे क्या करोगे, पांच बटे अठारह गुना नौ, तो नौ दूनी अठारह, डिस्टेंस कितना आ गया 500 मीटर आ गया। इसका मतलब length of train 1 plus length of train 2 कितना है 500 मीटर, पहले की कितनी है भाई 270, तो डेफिनेटली दूसरी कितनी होगी, ऑप्शन नंबर है 230। समझ आ गई बात? तो ये कुछ एक अच्छे क्वेश्चंस थे जो हमने Problems on Trains किए। तो होपफुली स्टूडेंट जिसने पूछा आपका जवाब मिल गया, और जो क्वेश्चन आपने बोला था मुझे सेंड किया था वो क्वेश्चन भी इस स्लाइड में मैंने ऐड कर दिया था। सोल्यूशन तो चलो मैंने आपको भेज ही दिया था उसी, अगर कोई डाउट हो यार आपको नंबर दिया उस पर करो, बात करो, पता चलेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट थिंग इज, मैं जो बताना चाह रहा हूं आपको, we have a WhatsApp group जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, उसे ज्वाइन कीजिए और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो सबसे क्रूशियल पॉइंट है वो है मेरा Micro Courses. What is Micro Courses? Micro Courses Abhipedia की तरफ से एक नया कॉन्सेप्ट है, या abhimanu ias कह लीजिए, जिसके अंदर फुल कोर्स ना खरीद के आप एक उस चैप्टर को भी खरीद सकते हैं जो आपको लगता है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे नंबर सिस्टम। आज के टाइम में नंबर सिस्टम से ज्यादा इंपॉर्टेंट तो आपको कुछ नहीं लग रहा होगा, तो सिर्फ नंबर सिस्टम कीजिए। आप कैसे करोगे वो मैं बताऊंगा आपको, हम बताएंगे आपको और करवाएंगे आपको और अच्छे से मार्क्स भी दिलाएंगे, ठीक है। चलिए तो भैया प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।
बिकॉज यहाँ पे कुछ नया है, कुछ खास है। चलिए, जो जो लिंक चाहिए, चाहे व्हाट्सएप ग्रुप का हो, चाहे वो Micro Courses का हो, आपको सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। फुल कोर्स का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, जिसके बारे में शुरू में मैंने आपको बताया था, ठीक है। चलिए, सिविल सर्विस सेट, यहाँ पे सारा subscription, video courses, test courses और ये हैं मेरे Micro Courses, ठीक है। देखिए यहाँ पे 10 डिजिट का मोबाइल नंबर डालिए, क्लियर। यहाँ पे क्या करिए, देखो ये आ गया व्हाट्सएप ग्रुप, यहाँ से भी आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी आपको करेंगे तो डायरेक्टली वो लिंक खुल जाएगा। यहाँ पे 10 डिजिट का मोबाइल नंबर डालिए, कॉल में व्हाट्सएप करेंगे तो मेरे से डायरेक्टली आप बात कर पाएंगे, ठीक है। देखिए जैसे मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की मैं बात करूं, we have full course of 3369, but if you want to do only और you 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 want only number system, तो देखिए तीन सौ चौबीस रुपए का सिर्फ 10 लेक्चर्स हैं, 10 क्लास लेक्चर्स हैं, क्लास लेक्चर नहीं क्लासी लेक्चर्स बोलूंगा एक्चुअली नहीं, बिकॉज एक घंटे से ज्यादा का एक लेक्चर है और नो वेब नोट्स है, यानी सारी थ्योरेटिकल नॉलेज पूरी दी गई है। और 421 के इसके अंदर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसमें ऑलमोस्ट आपके प्रीवियस ईयर भी डन है। अब ये 421 क्वेश्चन का क्या फायदा है, कर लोगे बट फायदा क्या है इसमें? आप क्या कर सकते हैं, इसमें आप इसको टेस्ट के तौर पे भी दे सकते हैं और जब अवेल करेंगे सारी इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी, ठीक है। जैसे सिंप्लीफिकेशन है भैया, अब देखो यहाँ पे परसेंटेज दी हुई है, कहीं नहीं पता चलेगा आपको, कहीं नहीं मिलेगा, कहीं मिले तो मुझे बताइएगा। ऑलमोस्ट 22 से 25% आता है इस साल, तो 20 से प्लस क्वेश्चन है सी सेट में। जैसे सिंप्लीफिकेशन है बेटा 16%, परसेंटेज आगे 167 का, 4 लेक्चर 9%, 4 वेब नोट्स है 277, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे आपके पास, ठीक है। इसी तरीके से सब है, जैसे data sufficiency, profit and loss आप कर सकते हैं सारा, और ये रीजनिंग के केस में भी एप्लीकेबल है। अगर बात करूँ ना, देखो जैसे ये इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन है, ये रीजनिंग है, ठीक है। रीजनिंग के केस में भी सेम अप्लीकेबल है, जो चैप्टर आप चाहें वो कर सकते हैं। तो प्लीज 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 इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, please like share and subscribe the channel और प्लीज डू ज्वाइन। अभी से तैयारी शुरू करेंगे तब अच्छे से 100 प्लस मार्क्स के साथ पूरी तैयारी के साथ हम पास करेंगे इस सेट को। Clear, thank you.